आयूर्वेद अपनाए स्वास अपनाए आयूर्वेद एक ऐसी चिकिसा पर देती है जो रोगों को जड़ समेट खतम करती है हलो फ्रिंट्स यूट्यूब चैनल वनस्पति दर्शोन और फायदे में हम आपका हादिक स्वागत करते हैं दोस्तों आज का हमारा टॉपिक है अंडों के चिलकों से त्वचा निखा रें फ्रिंट्स आज हम आपको बताएंगे कि कैसे अंडों के चिलकों को प्रयोग करते हुए अपनी त्वचा को सुन्दर और चमकदार बना सकते हो इसके लिए देखते रहे हमारी ये वीडियो और अगर आपने हमारे इस यूट्यूब चैनल वनस्पति दर्शन और फायदे को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप इसको तुरन सब्सक्राइब कर लीजी ताकि आप आपको हमारे हेल्थ टिप समर समर पर मिलते रहें इन दोनों चीजों को मिलाकर एक अच्छा सा गाढ़ा पेस्ट तयार कर लें इस पेस्ट को चहरे पर 10 मिनट के लिए लगाएं और इसके बाद चहरे को साफ पानी से दो लें इस पेशी के इस्सेमाल से चहरे में नमी आती है और साथ ही साथ चमक भी बनी रहती है एक हफ़ते में इस पेशी का प्रभाव आपको अपने चहरे पर दिख जाएगा अब अगले प्रयोग के अनुसार आपको अंडों के छिलकों में चीनी और अंडे का सफेद भाग मिलाना है इन तीनों चीजों को अच्छे से मिला कर इंका अच्छा सा पेस्ट से यार कर ले इस पेस्ट का इस्तिमाल हफते में एक बार करें आपको जल्दी प्रभावशारी परिणाम देखने को मिलेगा दातों को साप करने के लिए अंडे के छिलके का पाउडर बना लें और इससे ब्रश करें दातों का पीला पन अवश्य दूर होगा और दातों में चमक भी आएगी चेहरे पर डमी बनाए रखने के लिए अंडे के पाउडर में अलोवेरा जल का प्रयोग करें इसके अनुसार अंडे के पाउडर में अलोवेरा जल मिला लें और पेस्ट बना लें इस पेस्ट को दस मीनट के लिए अपने चहरे पर इस्तमाल करें और दस मीनट बाद चहरे को धोलें इस नुस्खे के इस्तमाल से चहरे पर प्राक्रतिक चमक आएगी अंडे के चिलके को अच्छी तरह से पीस कर पावडर बना लें अब इस पावडर में नीम्बू का रस या सिरका डालें और अच्छे से मिला लें अब इस पेस्ट को अपने चहरे पर लगाएं और जब यह पेस्ट सुक जाए तब गुंगुने पानी से इसको दोलें इस पेस इसके इस्तिमाल से चहरे से दागदब बिक कम होते हैं और साथ ही साथ इससे इंफेक्शन का खत्रा भी कम होता है दोस्तों अगर आप यहां दिये गए उपायों को अपनाते हैं तो आप भी अंडे के छिलके का इस्तिमाल करके अपने चहरे पर चमक ला सकते हो इसलिए इन नुस्खों को अपनाएं और फायदा उठाएं दोस्तों अगर आपको हमारी यह वीडियो पसंद आई है तो इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें ताकि और भी जरुवत मन्द इसका फायदा उठा सकें तक्यो वाचिंड वेडियो फ्रिंस कर दो कर दो